C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ सात, पाठ दो, आनंदमयी कविता। शीर्षक, घर। पापा क्यों अच्छा लगता है अपना प्यारा प्यारा घर? घूम घाम लें, खेल खाल लें, नहीं भूलता लेकिन घर। नहीं आपको लगता पापा है माँ की गोदी सा घर? प्यारी प्यारी ममता वाला सुंदर सुंदर न्यारा घर। थककर जब वापस आते हैं, कैसे बिछ बिछ जाता घर। खिला पिला आराम दिलाकर नई ताजगी देता घर। लेखक दिविक रमेश। इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। सबसे ऊपर वाले चित्र में एक बच्चे को उसके पापा पीठ के बल लेटकर अपने पैरों पर उसके पेट को टिकाकर उसे झूला झुला रहे हैं। दूसरे चित्र में जो कि पृष्ठ के बीच में बनाया गया है, उसमें बच्चे के पापा शाम को काम से लौटते हुए नज़र आ रहे हैं। वे घर के दरवाजे पर हैं और बच्चा बड़ा प्रसन्न होकर उनकी तरफ़ दौड़ता हुआ दिखाया गया है। तीसरे चित्र में जो पृष्ठ के सबसे नीचे बाईं ओर बनाया गया है, घर के आँगन में चारपाई पर पापा बैठे हुए नज़र आ रहे हैं। उन्होंने अपने बच्चे को अपने गले से लगाया हुआ है। पापा और बच्चे दोनों के चेहरे पर प्रेम के भाव नज़र आ रहे हैं। दोनों प्रसन्न मुद्रा में हैं। उनके ठीक सामने एक मेज रखी है। पृष्ठ आठ।
बातचीत के लिए। एक, आपको अपने घर में सबसे अधिक क्या अच्छा लगता है और क्यों? दो, आपको कब-कब घर की याद आती है? तीन, घर को माँ की गोदी सा क्यों कहा गया है? चार, कोई ऐसी घटना सुनाइए जब पूरे परिवार ने साथ मिलकर घर का कोई काम किया हो।
खोजें, जानें। एक, घर कविता अपने परिवार के किसी सदस्य को सुनाइए। घर या परिवार पर उनसे कोई अन्य कविता या कहानी सुनाने के लिए कहिए। दो, अपने परिवार के लोगों से बात करके पता कीजिए और लिखिए। यहाँ पर बाईं ओर परिवार के लोग शीर्षक के नीचे लिखा है, आपकी माँ की बहन, आपकी माँ के भाई, आपके पिताजी की बहन और आपके पिताजी के भाई। आपको दाईं ओर लिखे शीर्षक, आप इन्हें किस नाम से बुलाते हैं कि नीचे जो रिक्त स्थान है, वहाँ पर इनके नाम लिखने हैं।
शिक्षण संकेत।
हो सकता है कि सभी बच्चे यह कार्य करके ना ला पाएँ। जो भी बच्चे ला पाएँ, उन्हें उनका कार्य कक्षा में साझा करने को कहिए, ताकि सभी बच्चे उसका आनंद ले सकें। बच्चों द्वारा अपनी-अपनी मातृभाषा में लिखे गए शब्दों को स्वीकार कीजिए और कक्षा में बहुभाषिकता की भावना को प्रोत्साहित कीजिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.